Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं central bank, UCO bank, bank of Maharashtra, SBI और BANK OF BARODA SHARE के ऊपर। पब्लिक सेक्टर बैंक में एक शानदार तेजी आज हम लोगों को देखने को मिला। उसके पीछे का वजह क्या है? उसके पीछे का वजह है एग्जिट पोल। एग्जिट पोल जो है आपको सैटरडे को आया। आज फर्स्ट डे था जब एग्जिट पोल आने के बाद मार्केट ओपन हुआ और एक शानदार गैप अप ओपनिंग देखने को मिला। और स्पेशली अगर बात करेंगे पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज हो या फिर आपको पब्लिक सेक्टर बैंक हो, गवर्नमेंट कंपनीज में एक बहुत ही ज़बरदस्त तेजी देखने को मिला। अब ये तेजी क्यों देखने को मिला, उसके पीछे सबसे बड़ा रीजन होता है अगर गवर्नमेंट रिपीट होता है तो जो पॉलिसी आपको कंटिन्यू हो रहा है उसमें कोई भी डिसरप्शन नहीं होगा, यानी कि ऑलरेडी जो है आपको सेम पॉलिसी कंटिन्यू होगा। इसके साथ ही दूसरा जो है आपको ये गवर्नमेंट, एनडीए गवर्नमेंट जो है लास्ट टेन ईयर में एग्रेसिव पॉलिसी रिफॉर्म के लिए जाना जाता है, यानी कि कोई भी अगर बोल्ड डिसीजन लेना हो जिससे कि कंपनी का फायदा होगा तो गवर्नमेंट जो है उस डिसीजन को लेने के लिए जो है सोचता नहीं है, जो मतलब कि आगे क्या इम्पैक्ट होगा, चुनाव में जाना है या इस तरह का। और दूसरी साइड अगर देखेंगे यूपीए यूपीए गवर्नमेंट की बात करेंगे या फिर इंडिया अलायंस की बात करेंगे तो वहाँ पे जो है काफ़ी सारा आपको फ्रीबीज अनाउंस किया गया था। तो मार्केट को इस चीज़ का भी डर था, जो काफ़ी सोशलिस्ट गवर्नमेंट भी अगर आता है तो कहीं ना कहीं मार्केट में एक पैनिक होता है। और इसी वजह से जो है सभी स्टॉक्स में अक्रॉस द सेक्टर एक शानदार तेजी देखने को मिला। अब कल जो है आपको एग्जैक्ट रिजल्ट आने वाला है, तो कल मार्केट में और भी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा। ऑलरेडी अगर बात करेंगे तो आज मॉर्निंग सेशन में तकरीबन 22-23% विक्स क्रैश हुआ। तो चलिए अब डिटेल में बात करते हैं, लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है टेलीग्राम और ट्विटर दोनों ही। अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको डेली निफ्टी और बैंक निफ्टी का लेवल्स यहाँ पे अपडेट मिल जाएगा। इसके साथ ही अगर किसी स्टॉक्स में ब्रेकआउट आता है तो वो भी हम लोग लगातार अपडेट करते रहते हैं, किसी स्टॉक में ब्रेकआउट आता है या फिर आने वाला है या फिर अपने ब्रेकआउट जोन को रीटेस्ट कर रहा है, तो लगातार इंपॉर्टेंट चार्ट हम लोग पोस्ट करते रहते हैं। और इनकेस अगर आप प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं, जैसे कि हम लोगों ने अपने प्रीमियम ग्रुप में गेल को शेयर किया था 132 के लेवल पे, स्टॉक आज 233 से ऊपर का हाई लगाया, यानी कि 100 पॉइंट से ज़्यादा स्टॉक।
रैली कर चुका है। हम लोगों का सेकंड टारगेट 250 का था, अभी भी 250 को पहुंचने में जो है आपको तकरीबन 17 पॉइंट दूर है 250 से, but almost close to second target है, तो एक अच्छा तेजी देखने को मिला। इसके साथ ही अगर बात करेंगे थर्टीएथ मई को मैंने अपने एफएनओ के ग्रुप में बैंक निफ्टी के ऊपर कॉल दिया था, बैंक निफ्टी जून फ्यूचर, जो कि उस टाइम में आपको 49,260 के लेवल पर ट्रेड कर रहा था, या फिर आपको बैंक निफ्टी के 49,000 जून कॉल ऑप्शन के ऊपर भी दिया था। तो जिनको ऑप्शन सूट करता है वो ऑप्शन ट्रेड करते हैं, जिनको फ्यूचर सूट करता है वो फ्यूचर ट्रेड करते हैं। तो अगर आपको भी फ्यूचर ऑप्शन में ट्रेड करना है तो सिंपल है, या तो आप सिंपली टेलीग्राम ग्रुप में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको तीन अकाउंट का लिंक मिलेगा, ZERODHA, UPSTOX और ANGELONE. किसी एक में अकाउंट ओपन कीजिए, उसमें ट्रेड कीजिए और उसके बाद आप स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं, आपको ऐड कर दिया जाएगा। और अगर आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है तो फिर जो है आप पेड भी सर्विस ले सकते हैं। उसके लिए आपको सारा डिटेल जो है पिंड मैसेज में मिल जाएगा। और अगर अभी आप यहाँ पे ज्वाइन करते हैं तो फिर आपको थर्टी परसेंट का डिस्काउंट भी मिलने वाला है। याद रखिएगा ये डिस्काउंट जो है कुछ लिमिटेड पीरियड के लिए ही रहेगा, तो आप जितना जल्दी ज्वाइन कर लेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग central bank of India share के ऊपर। स्टॉक में जो है एक जोरदार तेजी देखने को मिला। स्टॉक 12 परसेंट के तेजी के साथ आज डे हाई पे ही क्लोज हुआ। सबसे जबरदस्त अगर जंप देखेंगे तो दो बैंक में देखने को मिला, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इन दोनों ही स्टॉक्स में जो है एक शानदार तेजी देखने को मिला। अब अगर यहाँ पे हम लोग बात करेंगे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में जो है एक अच्छा ब्रेकआउट भी हम लोगों को देखने को मिल रहा है। स्टॉक काफ़ी टाइम से जो है सेवेंटी रुपीज़ के लेवल को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा था। यहाँ पे जो है स्टॉक काफ़ी टाइम से इस लेवल को क्रॉस करने की कोशिश कर रहा था, बट क्रॉस कर नहीं पा रहा था। फाइनली जो है स्टॉक यहाँ पे ऑलमोस्ट फोर मंथ के बाद, फोर मंथ के कंटिन्यूस आपको कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट कर दिया है। अब जो एक रेसिस्टेंस है स्टॉक के पास वो है आपको 76 77 का, और इसके ऊपर अगर निकलता है तो फिर स्टॉक में जो है हम लोगों को 100 का लेवल देखने को मिल सकता है। ऊपर की साइड में स्टॉक इमीडिएटली 100 और 100 के ऊपर जो है 117, 118 का भी लेवल इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। तो अगर आपके पास स्टॉक है तो आप यहाँ पे कंटिन्यू होल्ड कर सकते हैं। प्रेस बाइंग करते हैं तो फिर आप इस ट्रेंड लाइन के नीचे अपने स्टॉप लॉस को प्लेस करके रख सकते हैं। ऊपर की साइड में आपको one is to two, one is to three का रिस्क रिवार्ड रेशियो मिल सकता है। सेकंड स्टॉक के ऊपर बात करेंगे। सेकंड स्टॉक है यूको बैंक। यूको बैंक के शेयर में भी एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर देखेंगे ये स्टॉक भी लगातार कोशिश कर रहा था ऊपर की साइड मूव करने का, बट यहाँ पे जो है ऊपर की साइड में आपको लगातार रेसिस्टेंस फेस कर रहा था। अभी भी अगर देखेंगे तो जस्ट बिलो जो है आपको इस रेसिस्टेंस लाइन के जस्ट बिलो क्लोज हुआ है। कल स्टॉक में एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है क्योंकि पब्लिक सेक्टर बैंक की अगर बात करेंगे तो सभी स्टॉक्स में एक अच्छा तेजी यहाँ पे दिख रहा है।
तो बिल्कुल जो है आपको अपने रेसिस्टेंस जोन पे ही क्लोज हुआ है। कल अगर स्लाइटली गैप अप भी ओपन होता है सिक्सटी टू रुपीज़ फिफ्टी पैसे के लेवल के ऊपर, तो स्टॉक में जो है एक शानदार तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। ऊपर की साइड में अगर हम लोग इस स्टॉक के ऊपर बात करेंगे, इमीडिएट जो टारगेट होगा वो टारगेट होगा आपका सेवेंटी रुपीज़ का लेवल, और इसके ऊपर अगर निकलता है तो फिर हम लोगों को एटी फाइव और उसके ऊपर हंड्रेड का भी लेवल देखने को मिल सकता है। बहुत ही अच्छा जो है आपको नीचे के लेवल से स्टॉक में एक बाउंस बैक देखने को मिला था। यहाँ पे अगर स्टॉप लॉस की बात करेंगे तो स्टॉप लॉस जो है क्लियरली आपको इस ट्रेंड लाइन के नीचे प्लेस करके रखना है, जिससे कि अगर स्टॉक इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन करता है तो फिर आप यहाँ से एग्जिट कर जाएंगे। थर्ड स्टॉक की बात करेंगे, थर्ड स्टॉक है bank of Maharashtra. Bank of Maharashtra already हम लोगों ने कई बार यहाँ पे डिस्कशन किया हुआ है। स्टॉक काफ़ी अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है और क्लियरली अगर देखेंगे तो अब जो है स्टॉक अपने इस मेजर रेसिस्टेंस को क्रॉस करने के बाद अब यहाँ पे स्टॉक जो है हिट कर रहा है 85 टू 90 के जोन को हिट करने के लिए। लगातार इस स्टॉक ने एक अच्छा रिटर्न बना के दिया है। अभी डेली चार्ट में देखेंगे तो ऑलमोस्ट 20% का स्पेस है जहां पे कि स्टॉक ऊपर की साइड में मोमेंटम कर सकता है, तो इमीडिएट रेसिस्टेंस नहीं है स्टॉक के पास। डाउन साइड में अगर हम लोग बात करेंगे तो आज जो है गैप अप के साथ पहले इस रेसिस्टेंस जोन को ब्रेकआउट किया, उसके बाद रीटेस्ट भी किया और उसके बाद जो है stock finally lower weak rejection के साथ क्लोज दिया है। नीचे की साइड से अगर देखेंगे तो एक ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, तो क्लियरली जो है ये एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट हम लोगों को इस स्टॉक में देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर हम लोग एंट्री लेते हैं तो नीचे की साइड में हम लोगों का एसएल होगा 66 के नीचे डेली क्लोजिंग बेसिस पे। ऊपर की साइड में जो है आप इस स्टॉक को ट्रेड कर सकते हैं 78 और फिर 84, 85 के लेवल के लिए। एक बार स्टॉक 90 के लेवल को क्रॉस कर जाता है तो फिर इस स्टॉक में हम लोगों को 100% या उससे ज़्यादा का भी रैली देखने को मिल सकता है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर, और नेक्स्ट स्टॉक है State Bank of India. Stock अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, गैप अप ओपनिंग हुआ और उसके बाद स्टॉक ने लगातार अपसाइड मोमेंटम किया। यहाँ पे जो है स्टॉक में एक शानदार तेजी देखने को मिल रहा है। ऊपर की साइड से अगर हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन था जिसको कि स्टॉक ने ब्रेकआउट किया गैप के साथ, रीटेस्ट किया और रीटेस्ट के बाद लगातार अपसाइड मोमेंटम किया। डाउन साइड से यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे भी एक ट्रेंड लाइन का डेवलपमेंट देखने को मिल रहा है। स्टॉक में एक अच्छा तेजी हम लोग और एक्सपेक्ट कर सकते हैं। स्टॉक जो है थाउजेंड की तरफ जा सकता है, लेकिन एक चीज यहाँ पे आपको ध्यान रखना चाहिए, स्टॉक में आज एक बड़ा मोमेंटम हुआ है, तो अगर कल वापस से स्टॉक गैप अप ओपन होता है तो अवॉइड करना है। लेकिन अगर स्टॉक यहाँ पे रिट्रेसमेंट लेता है, यहाँ पे आपको 890 900 के आसपास थोड़ा सा भी अगर टाइम स्पेंड करता है और उसका कोई भी अपॉर्चुनिटी देता है स्मॉलर टाइम फ्रेम में, तो फिर ये एक अच्छा बेट होगा जहाँ पे कि आप ऊपर की साइड में थाउजेंड के लिए इस स्टॉक के ऊपर बेट कर सकते हैं। और अगर हम लोग यहाँ पे स्टॉप लॉस की बात करेंगे तो स्टॉप लॉस जो है 850 के नीचे प्लेस करके रख सकते हैं, अगर क्योंकि अगर ये सभी जोन को ब्रेक डाउन कर जाएगा तो फिर स्टॉक में फर्दर गिरावट देखने को मिलेगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना है, रिट्रेसमेंट पे आपको एंट्री लेना है 900 या 895, ये सभी एक जोन होगा जहाँ पे कि आप एंट्री के लिए देख सकते हैं। एग्जैक्ट एंट्री अगर आपको चाहिए तो फिर जो है आप प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको एग्जैक्ट एंट्री मिल जाएगा। लास्ट स्टॉक की बात करेंगे, लास्ट स्टॉक का bank of Baroda. Bank of Baroda अपने ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है। एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन जोन का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। स्टॉक अगर देखेंगे तो 285 के लेवल पे लगातार रेसिस्टेंस फेस कर रहा था। डाउन साइड में 240 टू 250 ये एक सपोर्ट जोन था इस स्टॉक के पास। फरवरी मंथ से लगातार स्टॉक इसी रेंज में ट्रेड कर रहा था, अब जाके स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है। इस स्टॉक में भी अगर देखेंगे तो आज एक अच्छा तेजी देखने को मिला है, यहाँ पे ऑलरेडी एक अच्छा तेजी होता, हो चुका है। अगर स्टॉक यहाँ पे भी गैप अप ओपन होता है तो अवॉइड करना है, लेकिन अगर स्टॉक यहाँ पे कोई भी अपॉर्चुनिटी रिट्रेसमेंट पे देता है तो डेफिनेटली उसको कैपिटलाइज कर सकते हैं, स्विच कर सकते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे, और वहाँ पे अगर कोई भी अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलता है तो उसको कैपिटलाइज कर सकते हैं। इनकेस अगर आपको एग्जैक्ट लेवल चाहिए तो फिर आप प्रीमियम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, आपको सारा अपडेट वहाँ पे मिलता रहेगा। आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।